सुबह के 4 बज रहे हैं और इस वक्त हम Karbala diyanatud daula में, और आप देख रहे होंगे कारीगर यहाँ पर आ चुके हैं और सो रहे हैं। और इस कमरे में आपको नज़र आ रही होंगी आटे की बोरियाँ, आटे और दाल की बोरियाँ, और ये कारीगर सो रहे हैं। और अभी हम आपको दिखाते हैं, कोई काम भी होना आसान नहीं है बारिश भरे इस मौसम में। देखिए आसमान देखिए एकदम काला हो रहा है पूरा, और यहाँ पर लगेंगी गर्मा गर्म रोटियाँ, जैसे कि आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर काफ़ी फिसलन भरा माहौल है। यहाँ पर ये कुछ लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं जो ये इंतज़ामकार हैं यहाँ के, जिनकी आंखों में नींद भरी हुई है लेकिन अपनी आंखों को बड़ी शिद्दत से खोले हुए आसमान को टकोर रहे हैं लोग कि बारिश ना हो जाए, और इस इंतज़ार में है कि हमारा काम पूरा हो जाए। अभी हम आपको दिखाते हैं कि langar के इंतज़ाम कैसे चल रहा है। यहाँ पर सामने आपको नज़र आ रहा होगा ये देगें, और तकरीबन सुबह 9 बजे से लेकर रात के 12 या 1 बजे तक लोगों को दाल और रोटी खिलाई जाएगी। और ये देगें आप देख रहे होंगे, बहुत सारी देगें यहाँ पर, इसकी धुलाई चल रही है। और तकरीबन देगें हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, 17 के करीब ये देगें हैं और इसके अंदर दाल वगैरह बनाई जाएगी। और हम आपको सुबह दिखाएंगे कि दाल जब बन रही होगी उसके बाद किस तरह से खिलाई जाएगी यहाँ पर। तो आज इस वक्त हम मौजूद हैं Lucknow के Karbala diyanatud daula बहादुर में, और आज है 8 rabi ul awwal, और 8 rabi ul awwal के दिन यहाँ पर होता है एक अजीम शान langar, और तकरीबन 50,000 लोगों को, ज़ायरीनों को यहाँ पर दस्तरखान किया जाता है, दाल गोश्त खिलाया जाता है। आपको लेकर चलते हैं उस दस्तरखान के करीब में जहाँ पर लोग खा पी रहे हैं। हमने पूरी रात से कवरेज की है, किस तरह से शुरुआत होती है, किस तरह से चीज़ें बनाई जाती हैं, आपको सब कुछ दिखाते हैं। तो भाई हमने आपको दिखाई थी रात की तैयारी और सुबह हो चुकी है। आप देख रहे हैं कि इतना सारा आटा गूंदा गया है यहाँ पर रोटी बनाने के लिए, और देखिए ये खमीरी रोटी बन रही है। और अभी हम आपको दिखाएंगे जो दाल और गोश्त बन रहा है वो भी दिखाएंगे हम आपको। और इस वक्त सुबह के बज रहे हैं 11 और इतना सारा आटा गूंदा जा रहा है ये। तो सामने हमारे शन्ने भाई मौजूद हैं और ये चने की दाल भिगोई गई है यहाँ पर, और ये बहुत सारी, ये एकमात्र समझिए एक हिस्सा है दाल का ये। अब ये कई बार दाल भिगोई जाएगी और काफ़ी हवाएं चल रही हैं यहाँ पर। शन्ने भाई अंदर गोश्त बन रहा है क्या अंदर?
अंदर दाल गोश्त बन रहा है। अभी दस्तरखान चालू होगा।
अच्छा जी, अच्छा जी,
ये अभी 2 बजे से चालू होता है, रात को 2 बजे तक के चलता है यहाँ पे ये।
अच्छा जी। चलिए अंदर देखते हैं क्या माहौल है अंदर का। तो अंदर देगें चढ़ी हुई क्योंकि बारिश भरा मौसम है। इससे पहले खुले में बनता था, खुले में नहीं बन पा रहा है क्योंकि काफ़ी हवाएं चल रही हैं। हमने आपको सुबह सुबह 4 बजे का माहौल दिखाया था, अब हम आपको दिखा रहे हैं ये दाल यहाँ पर बन रही है। ये दाल घोटी जा रही है, हाँ ये चने की दाल घोटी जा रही है यहाँ पर।
इन सारी देगों में दाल है यहाँ पर, चने की दाल, गोश्त। हमारे साथ मौजूद हैं अंजुमन हुसैनिया खदीम के साबिक़ बयाज फैज़ी भाई, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और इनको बाखूबी लोग जानते हैं इनकी शख्सियत के बारे में। तो इनसे बात करते हैं इस langar के बारे में। तो फैज़ी भाई, ये langar कब से हो रहा है यहाँ पर?
langar को अप्रॉक्स हो गए हैं 28वां साल है ये।
अच्छा जी, 28वां साल।
जी।
पूछना चाहेंगे कि इतने बारिश भरे मौसम में मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर बारिश है, इतना पानी गिर रहा है, तो लोगों की तादाद कैसी हो रही है, किस तरह से आप लोग ये सब खिला पिला रहे हैं लोगों को इस टाइम?
करने वाले अपनी तरफ से पूरा एहतमाम और इंतज़ामात में कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं। और ये जो बारिश का आपने ज़िक्र किया, ये तो अब्र रहमत है जो उस पाक परवरदिगार ने जो है हमारे ऊपर बरसाया हुआ है, और ये भी एक इलाहिया निज़ाम है। लेकिन इससे भी रास्ते बनाते हुए और इसके भी लिए भी नई नई सहूलियतें पैदा करते हुए और मोमिनीन के लिए एहतमाम को जो है वो बदलाव में लाया जा रहा है कि जैसे बाहर कैंप का इंतज़ाम किया गया था, बारिश के सबब उसमें कुछ डिस्टर्बेंस हुआ तो जिसकी वजह से रोज़े के सहन के पीछे उसको पुश्त पर ज़नाना एहतमाम किया गया और कैंपस में एक वाटर प्रूफ पंडाल है जिसके अंदर उनका जो भी मुनासिब हो सकता है इंतज़ामिया से और अंजुमन के लोगों से, वो इसमें पूरी तरह से गामज़न हैं और कर रहे हैं। आप देख सकते हैं इस वक्त भी वही हालात हैं, पानी भरा हुआ है हर तरफ।
जी जी।
मगर माशाअल्लाह करम है मौला का, इमाम का सदका है कि किसी तरह की कोई रुकावट नहीं है। बस एक मामूली सी ये बारिश का वो मसला था, वो भी अब चला गया है।
अच्छा जी, ये दाल है चने की?
जी
अच्छा जी, ये दाल आप किचन लेके चलेंगे अपनी, जाके बन रहा है ये दिखाइए।
हाँ, आइए।
तो तकरीबन कितनी देगें बन रही है दाल की, दाल और गोश्त की?
इसकी कोई लिमिट नहीं होती है, कोई गिनती नहीं होती है, कोई तादाद नहीं होती है। मोमिनीन की कसरत के ऊपर ये डिपेंड करता है और इसकी बरकतें इतनी हैं कि कोई भी मोमिन आपको ये कहता हुआ नहीं मिलेगा कि मैं दस्तरखान में गया था और वहाँ से मैं मायूस लौटा हूँ।
अच्छा जी, सामने देगें आपको नज़र आ रही होंगी, ये देगें भरी है भाई, पानी भरा माहौल है, लेकिन लोगों की जो मेहनत है, मशक्क़त, वो रुक नहीं रही है। लोग मेहनत कर रहे हैं और लोगों को, ज़ायरीनों को लोग खिला रहे हैं। फैज़ी भाई, हम लोग किधर जा रहे हैं अब?
जी, अब जिस जगह पे रोटी बनती है, तंदूर लगे हुए हैं, वहाँ ले चल रहे हैं हम आपको।
किस? जी
अभी आपने देखा कि दाल और गोश्त कहाँ बनता है, किस तरह से। अब जहाँ पे रोटी लगती है उस एरिया में आपको लेके जा रहे हैं, वहाँ का हालम देख सकते हैं आप।
भाई, लग रहा है कि दरिया के किनारे रोटी बन रही है।
मगर कोई फ़र्क नहीं आ रहा है मौला के करम से काम के ऊपर, जैसे होता था वैसे ही चल रहा है इस मौसम में भी।
बिल्कुल बिल्कुल, ये देखिए लोग खा रहे हैं, ज़ायरीन आ रहे हैं यहाँ पर।
बानिए langar जनाब सरवर अली साहब मरहूम और मुश्ताक हुसैन साहब मरहूम ने इसकी शुरुआत की थी 28 साल क़ब्ल।
जिसके वजह से ये langar इस वक्त अपने पूरे उरूज पे है। और गुज़िश्ता साल सरवर अली साहब हम लोग को छोड़ के चले गए, वो गरीक़ रहमत अल्लाह उनको फरमाए। ये उनके फ़र्जंद हैं मोहम्मद अली उर्फ़ बबलू साहब, और इनके भाई जो हैं वो सब लोग, इनकी पूरी टीम, इनका पूरा खानवादा इनके साथ किस तरह से गामज़न रहता है और काम करता है, ये आप वीडियो में देख सकते हैं और इनकी कंडीशन देख सकते हैं। और ये दुबई में है, मगर दुबई से ये स्पेशली इसी काम के लिए आते हैं क्योंकि इनके वालिद साहब ने इस langar को स्टार्ट किया था और ये उसको अपना फ़र्ज़ समझ के अपना सब कुछ काम छोड़ छाड़ के ये 15 दिन के लिए langar के लिए ज़रूर आते हैं।
अच्छा जी,
इनकी तौफ़ीक़ात के लिए इजाफ़ा करें आप, दुआ करें इनकी तौफ़ीक़ात की।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, मेहनत देखिए लोगों की, इस वक्त कितने सरगोशी से लोग मेहनत कर रहे हैं। देखिए बारिश का मौसम देखिए, ये पानी देखिए, और लोग मेहनत कर रहे हैं, लोगों को रोटी खिला रहे हैं। तो फैज़ तकरीबन कितनी रोटी बनती होगी यहाँ पर?
रोटी ला तादाद बनती है, इसकी कोई गिनती नहीं की जा सकती है। बस मैं यही कह सकता हूँ आपसे, इसका जवाब यही है कि जैसे हमारे इमाम ने फरमाया था कि जितने फलक पे तारे हैं उतनी रोटियाँ हो सकती हैं, क्योंकि मोमिनीन की कोई तादाद नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल भाई, माशाअल्लाह, क्या बात है।
जी
तो फैज़ी भाई, बारी है दाल को चखने की, दाल और रोटी, तो कुछ बात इसके बारे में बताइए आप खाकर।
जी जी। बस इसको खा के आपको ऐसा लगेगा क्योंकि ये imam Hussein अलैहिस्सलाम के दस्तरखान से मंसूब है और इसको आप जैसे ही नौश फरमाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि कोई खुल्द की ग़िज़ा है जिसकी लज्जत आपकी ज़ुबान पर आ चुकी है।
बिल्कुल ऐसी दाल ऐसी रोटी शायद ही आपको मुहर्रम के अलावा कहीं और मिले। आपको जो मज़ा इसके अंदर है शायद ही आपको किसी और चीज़ में मज़ा मिले। ये लाजवाब दाल है ये वाकई। तो दोस्तों अब वक्त हो गया है आपसे अलविदा करने का। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम बहुत मेहनत करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं और दुआओं में अपने भाई को याद रखिएगा। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद।